तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस Video में हम Table fan की जो वाइंडिंग है उसे जो वायर निकलती है उन्हें चेक करने वाले हैं और इस Video की सहायता से आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपकी Table fan की वाइंडिंग ठीक है कि नहीं। अक्सर क्या होता है, जब Table fan नहीं चलता है हम इलेक्ट्रिक शॉप पे दिखाते हैं और शॉप वाले कहते हैं इसकी वाइंडिंग जल गई है, तो हमें कैसे पता चलेगा इसकी वाइंडिंग है वो जली है कि नहीं। तो इस Video की सहायता से आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि हम इसकी वाइंडिंग के वायर को कैसे चेक करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके फ़ैन कवर को खोल दिया है। यहाँ आपको कुछ वायर दिखाई दे रही है जो कि Table fan की मोटर के अंदर से आई है और इसी के साथ कैपेसिटर की वायर भी कनेक्ट है। हमें क्या करना है, यहाँ पर जो कैपेसिटर की वायर इसमें कनेक्ट है और मेन सप्लाई की वायर कनेक्ट है उस वायर को यहाँ से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए कैपेसिटर की एक वायर को मैंने यहाँ से निकाल लिया है और जो कैपेसिटर की दूसरी वायर है इसको भी यहाँ से निकाल लेते हैं और जो मेन सप्लाई की वायर इसमें कनेक्ट हो रखी है इसको भी हम यहाँ से निकाल लेंगे, जिससे कि हम इसकी वाइंडिंग की जो वायर है मोटर से जो निकली हुई है उसको आसानी से चेक कर सकें। तो यहाँ पर मैंने कैपेसिटर की वायर और मेन सप्लाई की वायर हटा दी है और यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है तीन वायर इसमें मोटर के अंदर से आई है, एक ब्लैक वायर, एक रेड वायर और एक येलो वाली वायर। तो इसे चेक करने के लिए हमें सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना है। तो सीरीज टेस्ट लैम्प के लिए देखिए मैंने यहाँ पर बल्ब और होल्डर ले लिया है। यहाँ पर वायर इसके साथ कनेक्ट हो रखी है होल्डर के साथ और टू पिन प्लग के साथ। हमें क्या करना है, सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने के लिए दोनों में से किसी भी एक वायर को बीच में से काट लेना है। तो यहाँ पर मैंने लाल वाले वायर को बीच में से काट लिया है। यहाँ पर जो रेड वाली वायर है दो हिस्सों में कट गई है। तो हमें क्या करना है, ये दोनों हिस्से हैं इसको छील लेना है। तो देखिए यहाँ पर पहले वाली वायर को मैंने छील लिया है और जो दूसरा वाला इसका जो हिस्सा था उसको भी छील लिया है। और यहाँ पर जो हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प है वो बन चुका है। तो चलिए Table fan की वाइंडिंग की वायर को चेक करते हैं। इसे चेक करने के लिए मैंने यहाँ पर एक्सटेंशन बोर्ड ले लिया है। जो हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प बना था इसका जो टू पिन प्लग है इसको हम कनेक्ट कर देते हैं। यहाँ पर जो रेड वाली वायर है उसको अच्छी तरह से पकड़ लेना है जिससे कि करंट ना लगे। तो यहाँ पर मैंने इसकी सप्लाई को कनेक्ट कर दिया है। इसे चेक कर लेते हैं। देखिए जैसे मैंने टच किया यहाँ पर जो बल्ब है हमारा जल रहा है, इसका मतलब हमारा सीरीज टेस्ट लैम्प वर्क कर रहा है। हमें क्या करना है, सबसे पहले इस ब्लैक वाले वायर और इस येलो वाले वायर पे हमें टच करना है। तो देखिए जैसे मैंने इन दोनों वायर पर टच किया जो बल्ब है वो जल रहा है, इसका मतलब ये वाइंडिंग हमारी ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, इस ब्लैक वाले वायर और रेड वाले वायर पे लगाते हैं। तो जैसे ही मैंने इस पर टच किया इन दोनों वायरों पे तो जो बल्ब है अभी भी चल रहा है, इसका मतलब ये वाइंडिंग भी हमारी ठीक है। देखिए दोबारा टच किया बल्ब जल रहा है, इसका मतलब हमारी वाइंडिंग ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, जो तीसरी वायर बची है येलो वाली और रेड वाली पे लगाते हैं। देखिए जो बल्ब है वो बहुत कम जल रहा है, इसका मतलब ये भी वाइंडिंग ठीक है। यहाँ पर येलो और रेड वाली वायर क्या है, स्टार्टिंग और रनिंग की, जिसकी वजह से बल्ब कम जल रहा है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर तीनों वायरों पे सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब जल रहा है, इसका मतलब इसकी वाइंडिंग ठीक है। ऐसे आपको भी तीनों वायरों को एक एक करके चेक करना है जिस पे सीरीज टेस्ट लैम्प का बल्ब नहीं जलेगा, इसका मतलब वो वाइंडिंग खराब हो चुकी है।
अब हमें ये चेक करना है ये मोटर जो है बॉडी शॉर्ट तो नहीं है। तो शॉर्ट चेक करने के सीरीज टेस्ट लैम्प के एक वायर को मैंने ब्लैक पे लगाया, दूसरे वायर को मैंने बॉडी पे लगाया है मोटर की। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब ये वाइंडिंग मोटर शॉर्ट नहीं है। तो यहाँ पर रेड वाली वायर को और दूसरी वायर को मैं बॉडी से लगाता हूँ मोटर की। तो देखिए यहाँ पर भी बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब ये वायर भी हमारी बॉडी शॉर्ट नहीं है। और जो तीसरी येलो वाली वायर है और जो दूसरी वायर मैंने यहाँ पर मोटर की बॉडी से लगाया, देखिए यहाँ पर बल्ब नहीं जल रहा है, इसका मतलब ये वायर भी इसकी बॉडी शॉर्ट नहीं है। तो इसी तरह आपको तीनों वायरों को एक एक करके चेक करना है। अगर आपके टेबल फ़ैन की वाइंडिंग जल गई है तो आपको इसकी दोबारा वाइंडिंग करवानी पड़ेगी। अगर आपके टेबल फ़ैन की वाइंडिंग ठीक है और मोटर शॉर्ट भी नहीं है तो इसे आप खुद भी रिपेयर कर सकते हैं। कभी कभार क्या होता है, जो इसका स्विच होता है उसमें से ही वायर हीट होकर निकल जाती है, जिसकी वजह से भी टेबल फ़ैन हमारा वर्क नहीं करता है, या फिर इसका जो कैपेसिटर होता है वो ख़राब हो जाता है, उसकी वजह से भी टेबल फ़ैन वर्क नहीं करता, स्टार्ट नहीं होता है। टेबल फ़ैन को रिपेयर करने के लिए मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक मैंने इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप देख के अपने टेबल फ़ैन को रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपको इसकी वाइंडिंग चेक करने में प्रॉब्लम आ रही है, या फिर सीरीज टेस्ट लैम्प बनाने में प्रॉब्लम आ रही है, या इसके अलावा आपको टेबल फ़ैन रिपेयर करने में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।